हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का SACHI KI RASOI में। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही चटपटा और क्रिस्पी नाश्ते की recipe. तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया बना है ये नाश्ता। जितना ये दिख रहा है सच में खाने में उतना स्वादिष्ट भी है ये नाश्ता। तो इसको आप कभी भी बनाकर खा सकते हैं, सॉस के साथ, चटनी के साथ, या सुबह शाम की चाय हो। तो चलिए हम देख लेते हैं कैसे बनाते हैं इस नाश्ते को। तो इसको बनाने के लिए हमने ले लिया है यहाँ पर आलू, तो हमने बॉईल करके लिया है और इसका छिलका हमने निकाल लिया है। तो इसको चाहे तो आप हाथ से भी बढ़िया से मैश कर सकते हैं या मैशर से। हमने इसको फोर्क से बढ़िया से मैश कर लिया है, इससे भी बहुत ही आसानी से ये मैश हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने सारी आलू बढ़िया से मैश कर लिया है और इसको साइड में रखते हुए हम ले लेते हैं यहाँ पर ब्रेड। तो हमने दो ब्रेड लिया है, तीन आलू लिया था मीडियम साइज़ की और हमने दो ब्रेड लिया है। तो ब्रेड को छोटे-छोटे टुकड़े में यहाँ पर हम तोड़ लेते हैं। तो इसको इसी तरह से तोड़ते हुए हम इसको डाल देते हैं मिक्सी जार में। तो यहाँ पर देख रहे हैं फ्रेंड्स, जार थोड़ा सा गंदा दिख रहा होगा, तो इसमें हमने जीरा पीसा है। उसके बाद हमने पीस कर बढ़िया डाल दिया है इसको मिक्सिंग बाउल में। तो फ्रेंड्स, हमने इस नाश्ते को उबली हुई आलू और ब्रेड से बनाया है। इस तरीके से बनाएंगे सच में बहुत ही बढ़िया और चटपटा नाश्ता बनता है। तो हमने लगभग एक मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक काट लिया है, इसको हम डाल देते हैं इसी में, मिक्स कर देते हैं। उसके बाद हमने तीन से चार हरी मिर्च भी बारीक काट कर डाल दिया है इसी में, और हमने थोड़ी सी हरी धनिया भी डाल दिया है। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें जो हमने आलू को मैश करके रखा था, इसी में हम मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरी ये नाश्ते की recipe आप सभी को अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर करें और वीडियो को फुल वॉच करें। तो इसी तरह से हमने सारे आलू डाल दिया है और हम डाल देते हैं कुछ मसाले। तो मसालों में हमने डाल दिया है लगभग आधा चम्मच कूटी हुई काली मिर्च और आधा चम्मच ही डाल दिया है यहाँ पर सूखी धनिया पाउडर और आधा चम्मच डाल दिया है यहाँ पर जीरा पाउडर और हम डाल देंगे लगभग आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो ये तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर नहीं है। और हमने डाला है लगभग आधा चम्मच यहाँ पर गरम मसाला और आधा चम्मच ही डाल दिया है फ्रेंड्स यहाँ पर हमने चाट मसाला। अगर चाट मसाला नहीं है तो आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और हमने डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो इतने ही मसाले डलेंगे इसमें।
अब इसको हम मिक्स कर लेते हैं बढ़िया से। तो इसी तरह मिक्स करते हुए हमने इसका डो बना लिया है। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही आसानी से बन जाता है, बिल्कुल पानी डालने की इसमें ज़रूरत नहीं है। उसके बाद हम थोड़ा हाथों में लगा लेते हैं तेल, तेल या घी कुछ भी लगा सकते हैं। उसके बाद हम इसकी टिक्की बना लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, थोड़ा थोड़ा सा लेते हुए उसके बाद हम इसे ऐसे लड्डू का शेप देते हुए उसके बाद हम इसे हल्का सा प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये बिल्कुल जैसे टिक्की बनती है सेम वैसे बन गई है। तो हमने सारे इसी तरह से बना लिए हैं और उसके बाद हम इसको रख देते हैं साइड में। और हमने ले लिया है यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की आलू, इसको हमने ग्रेट कर लिया है और बढ़िया से दो से तीन बार धो लिया है। इसी में डाल देते हैं हम तीन से चार चम्मच बेसन। आप चाहें तो यहाँ पर मैदा भी डाल सकते हैं। तो हमने लगभग तीन से चार चम्मच यहाँ पर बेसन डाल दिया फ्रेंड्स। और हमने डाला है लगभग एक चम्मच चावल का आटा। चावल के आटे से बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी नाश्ता बनेगा। और हमने डाल दिया है इसमें थोड़ा सा नमक। तो नमक यहाँ ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा ही। और हमने लगभग आधा चम्मच डाल दिया है कलौंजी और आधा चम्मच ही डाल दिया है यहाँ पर कुटी हुई लाल मिर्च। और हम डाल देंगे हरी धनिया बारीक काट कर। तो इसको मिक्स कर लेते हैं बढ़िया से। इसमें हमें मसाले नहीं डालने हैं, बस वही नमक और कुटी हुई लाल मिर्च और हमने कलौंजी डाली है। ज़्यादा इसमें मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। इसको हमें इसकी स्लेरी बना लेनी है, इसका घोल बना लेना है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं, बहुत ज़्यादा इसको गाढ़ा नहीं रखना है। यहाँ पर आप थिकनेस देख सकते हैं। उसके बाद हम जो टिक्की हमने बनाई थी उसको हम इसी में बढ़िया से कोट करते हुए बढ़िया फ्राई कर लेंगे डालते हुए। तो यहाँ पर हमने दिखा दिया फ्रेंड्स, इसी तरीके से डालते हुए हम निकाल कर डाल देंगे फ्राई पैन में। तो यहाँ पर हमें फ्लेम को मीडियम और लो रखना है, बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पर भी नहीं करना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा तेल अब्जॉर्ब करेगा। और बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर भी फ्राई नहीं करने हैं फ्रेंड्स, नहीं तो अंदर से कच्चा रह जाएगा और ऊपर ऊपर ये ब्राउन हो जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान देना है, मीडियम और लो करते हुए बढ़िया से इसको फ्राई कर लेना है। तो एक साइड ये हल्का सा ब्राउन हो गया है, इसको हम पलट लेते हैं। पलटते हुए इसको दूसरे साइड से भी बढ़िया से इसको हम फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हल्का हल्का कलर आ गया है इसमें और सच में देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है ये और खाने में सच में बहुत ही चटपटा और स्वादिष्ट लगता है ये नाश्ता। तो ये बहुत ही बढ़िया बिल्कुल क्रिस्पी फ्राई हो गया है। अब हम निकाल लेते हैं इसको।
तो इसी तरीके से हमने इसको निकाल लिया है प्लेट में। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आया है सच में, और बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी बने हैं ये नाश्ते। फ्रेंड्स, आप इसको सुबह हो या शाम हो, कभी भी बनाकर इस नाश्ते को खा सकते हैं। और मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।